Hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं आय और रोजगार के निर्धारण वाले चैप्टर के अंदर। टॉपिक का नाम है अल्पकालीन संतुलन उत्पादन के न्यूमेरिकल। जी हाँ, जिसकी आपकी जो है बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी कि सर जी अल्पकालीन संतुलन उत्पादन के numerical questions को जो है कराइए। उसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है हमको समझ में नहीं आते हैं, किस तरीके से इसके numerical questions को जो है सॉल्व किया जाता है, कैसे जो है संतुलन पे Y, C, S, K ये सब किस तरीके से निकलते हैं, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है हमको बताइए। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि तीन नंबर आपके जो है term 2 के अंदर पक्के होने वाले हैं। गारंटीड क्वेश्चन है, तीन नंबर का इसी टॉपिक में से आएगा ही आएगा। और इसमें कई सारे क्वेश्चन हैं बुक के अंदर, तो इसके जितने भी पार्ट बनेंगे, दो तीन देखते हैं वो तो जितने भी बनेंगे आप जो है सारी की सारी वीडियो को सिस्टमेटिक वे से देखते रहिएगा, आपके तीन नंबर जो है इसमें पक्के हो जाएंगे। इसको करने के लिए आपको सबसे पहले दो तीन बेसिक बातों का आपको पता होना चाहिए कि अर्थव्यवस्था के अंदर संतुलन जो है वो कब क्रिएट होता है। अर्थव्यवस्था के अंदर संतुलन तब क्रिएट होता है जब या तो A D is equal to A S हो जाता है, या, या तो A D is equal to A S हो जाता है, या S is equal to I होता है। जब ये दो कंडीशनों में से कोई सी अप्रोच को भी लगा लो, अर्थव्यवस्था में संतुलन जो है वो क्रिएट हो जाता है। दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है कि जो ए डी होता है ये सी प्लस आई होता है और जो ए एस होता है ये वाई के बराबर होता है। ठीक है, तो अगर मैं इन दोनों चीज़ों को इस समीकरण में पुट कर दूं, ए डी की जगह सी प्लस आई रख दूं और ए एस की जगह मैं वाई पुट कर दूं, तो मेरे पास जो है एक इक्वेशन आ जाएगी y is equal to y is equal to C plus C plus I। ये मेरे पास एक इक्वेशन आ जाएगी। ये इक्वेशन बहुत ही ज़्यादा काम की है। आपको क्या ध्यान रखना है, जब भी जब भी आपको क्वेश्चन के अंदर उपभोग फलन गिवन होगा, उपभोग फलन कैसा होता है, C is equal to C bar plus B Y, इसको उपभोग फलन कहते हैं। आपको ये कंडीशन लगा देनी है, कुछ भी पूछा हो संतुलन पे वो अपना आप आ जाएगा ऑटोमेटिकली। और अगर आपको बचत फलन दे रखा है तो आपको ये वाली कंडीशन लगा देनी है, S is equal to I, जब आपको बचत फलन दे रखा है। कैसा होता है, S is equal to minus का S bar plus M P S Y. आपको ये दो बातें इसके numerical questions को करते टाइम बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखनी है, क्योंकि यही वो दिक्कत है जिसकी वजह से आप numerical questions को जो है सॉल्व नहीं कर पाते हो। तो किस तरीके से इस पे numerical questions को सॉल्व किया जाता है, देखिए।
बहुत सारे क्वेश्चन है इसके अंदर, के के भी हैं, सी के भी हैं, आई के भी है, वाई के भी हैं, तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे जितने भी इसके पार्ट बनेंगे। पहले क्वेश्चन के अंदर मान लीजिए आपको एक उपभोग फलन दे रखा है, ठीक है, C is equal to hundred plus zero point five Y, ये आपको दे रखा है और बोल रहा है भाई आई जो है ना, आई जो है वो आपका वन थाउजेंड है, तो कह रहा है संतुलन पर, संतुलन पर y ज्ञात कीजिए। जब अर्थव्यवस्था संतुलन पे है तो ऐसी सिचुएशन में हमको y निकालना है, y का मतलब होता है इनकम। अब मुझे गिवन क्या है यहाँ पे, मुझे गिवन है उपभोग फलन, ठीक है, तो बिना कुछ सोचे आप यहाँ पे लिख देंगे कि भाई संतुलन पर ना, मैंने क्या बोला, जब उपभोग फलन गिवन होगा तो क्या लगाना है, C plus I is equal to Y, ये कंडीशन लगा देनी है, C plus I is equal to Y, इस कंडीशन को लगाएंगे। तो C की वैल्यू पूरी की पूरी क्या गिवन है आपको, ये C की वैल्यू पूरी की पूरी गिवन है hundred plus zero point five Y, ये आपको C की वैल्यू गिवन है, प्लस I कितना गिवन है आपको, I आपको गिवन है वन थाउजेंड, इसको यहाँ पुट कर देंगे, और ये y की वैल्यू दे रखी है, y को y पुट कर देंगे, ये यहाँ पे कुछ नहीं गिवन है। अब नंबर वाले जोड़ देंगे, सौ और एक हज़ार कितना होता है, सौ और एक हज़ार होता है ग्यारह सौ, प्लस ये हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट फाइव वाई और इज इक्वल टू वाई। जिसके पास इसका, इसका अगर हम गुणांक की बात करें, इसके कोफिशिएंट की बात करें, तो जिसके पास कुछ नहीं होता उसके पास जो है बहुत कुछ होता है, उसके पास वन है, ठीक है। इस जिसके पास कुछ नहीं होता उसका कोफिशिएंट वन होता है, गुणांक कहते हैं हिंदी में। तो ग्यारह सौ इज इक्वल टू ये वाई वाले के साथ वाई वाला सॉल्व कर देंगे, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one Y minus zero point five Y, ठीक है। ये वन कहाँ से आया, मैंने बोला जिसके पास कुछ नहीं होता उसके पास वन होता है, ठीक है। आ, यहाँ पे लिख देंगे ग्यारह सौ इज इक्वल टू वन में से जीरो पॉइंट फाइव को माइनस कर देंगे, वन में से जीरो पॉइंट फाइव को जब माइनस करेंगे तो आपके पास जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। कैसे, ये इसको हासिल देगा दस, दस में से पाँच गए पाँच, जीरो में से जीरो गए जीरो, तो ये आ जाएगा यहाँ पे आपके पास जीरो पॉइंट फाइव वाई। अब वाई अगर आपको निकालनी है तो ग्यारह सौ ये इसके साथ गुणा में है, तो जो चीज़ गुणा में होती है वो चीज़ भाग में आ जाती है, तो यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह सौ डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट फाइव और ग्यारह सौ divided by zero point five is equal to बारह सौ। ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से जो है आप इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। इसी तरीके से अभी मुझे यहाँ पे उपभोग फलन दे रखा था, ठीक है, बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन हम सब करेंगे वन बाय वन। अब जरा एक और क्वेश्चन देखिए, अगेन आपको सी दे रखा है, C is equal to, C is equal to सौ प्लस zero point seven five Y, ये आपको दे रखा है। और इस क्वेश्चन में आपको y भी दे रखी है, y is equal to six thousand. तो वो कह रहा है संतुलन y पर, संतुलन y पर c ज्ञात करो, c ज्ञात करो, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। बेटा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जरा ध्यान से समझेंगे। बोलता है यहाँ पे c दे रखा है और y दे रखा है आपको, और अब कह रहा है संतुलन y पर c ज्ञात करो। इसका मतलब क्या है कि ये जो y जो निकली है ना, ये जो y आपको ये जो क्वेश्चन में दे रखी है, ये इक्विलिब्रियम वाली दे रखी है। जैसे जो मैं ऊपर निकाल जो हमने ऊपर निकाली थी ना इक्विलिब्रियम से निकल के बाईस सौ आई, तो ये अब आपको ऑलरेडी ही दे रखी है, ये अब आपको ऑलरेडी ही दे रखी है। जैसे इस क्वेश्चन के अंदर अगर मैं आपसे बोलता कि संतुलन पर y निकालो और, और मैं यहाँ पे एक और चीज लिख दूं, संतुलन y पर c ज्ञात करो, c ज्ञात करो। अगर मैं ये लिख दूं यहाँ पे दो चीजें, एक तो संतुलन पर y निकालो, y तो मैंने निकाल दी, अब मैंने एक और चीज लिख दी कि संतुलन पर c ज्ञात करो। तो भाई मेरे पास इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम आ गई कितनी है, तो अगर मैं इसी क्वेश्चन के अंदर जो मेरा ये पहले वाला था, अब मेरे को सी भी निकालने के लिए बोला है, तो मैं क्या करूंगा ऐसी सिचुएशन में, यहाँ पे आ जाएगा hundred plus zero point five Y, ये दे रखा था। मैं क्या करूंगा, जो मेरे पास ये बाईस सौ आया है, मैं इस बाईस सौ को यहाँ पे पुट कर दूंगा। ये बाईस सौ कौन सी इनकम है बेटा, ये आपको ध्यान रखना है, ये इक्विलिब्रियम लेवल पर इनकम है, संतुलन पर जो है, इक्विलिब्रियम लेवल पर जो है, जो हमारी आय है वो है ये। तो जब मैं इस y को उपभोग फलन में पुट कर दूंगा तो ये एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और c is equal to hundred plus ये हो जाएगा आपका जीरो, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, तो ये c कितना आ जाएगा, ये c आपका आ जाएगा, ये c आपका आ जाएगा ग्यारह सौ, ठीक है। कितना आ जाएगा ये c, ये c आपका जो है, ये c आपका ग्यारह सौ आ जाएगा, जो हमने यहाँ पे इसको सॉल्व किया था, ठीक है। अब देखिए, अब जो है ये तो फिलहाल आई यहाँ पे दे रखा था, ऐसा कुछ नहीं है, इसको छोड़ दीजिए, वो तो यहाँ पे हज़ार था, वो तो यहाँ पे हज़ार था, इस वजह से ये हज़ार और सौ ग्यारह सौ बन रहा है, यहाँ पे इस, इससे इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये आपका सी आ गया। अब इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में देखो क्या है, इस क्वेश्चन के अंदर आपको भोग फलन दे रखा है और आपको जो y दे रखी है वो ये वाली दे रखी है इक्विलिब्रियम पे, ऑलरेडी आपको फाइंड आउट करके दे रखी है इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम कितनी है, और कह रहा है केवल सी निकालो, केवल सी। तो आपको कुछ नहीं करना इस क्वेश्चन के अंदर, आपको जो है इस क्वेश्चन में बस आपको ये जो y है ना, इस y को इसमें पुट कर देना है 6000। यहाँ में y निकालने की ज़रूरत नहीं है इक्विलिब्रियम लेवल पे, वो तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन के अंदर। तो ये हो जाएगा 1000 प्लस डेसिमल हटाएंगे नीचे 100 आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो को जो है क्या कर देंगे हम, कट कर देंगे। तो हमारे पास जो बचेगा ये बचेगा आपका seventy five in, seventy five into में 60। तो 75 को जब हम 60 से इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा C is equal to one thousand plus पैंतालीस सौ, और पैंतालीस सौ और वन थाउजेंड को जब हम प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा 5500। ये हो जाएगा आपका आंसर। दोनों क्वेश्चनों में, दोनों क्वेश्चनों में आपको क्या समझना है, दोनों क्वेश्चनों में आप, अ, यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपको जो है ये गिवन है 0.75 और ये आपको छः हज़ार की साठ गिवन था ना, तो पचहत्तर इंटू में सात पैंतालीस सौ गिवन है ये, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो है 1000 गिवन है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए, अब जो है आपको दोनों क्वेश्चनों के अंदर डिफरेंस समझना है। दोनों क्वेश्चनों के अंदर डिफरेंस क्या है। यहाँ पे मैंने जो है, यहाँ पे आपको एक उपभोग फलन गिवन था, ठीक है, और आपको यहाँ पे आई गिवन था। उसने यहाँ पे दो चीज़ें आपको फाइंड आउट करने के लिए बोली। पहला, संतुलन पर वाई ज्ञात कीजिए और संतुलन पे सी ज्ञात कीजिए। पहले इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम निकालनी है और उस इक्विलिब्रियम लेवल पे जो इनकम आई है उस पे सी भी ज्ञात करना है, ठीक है। और मान लो, मान लो मैं यहाँ पे लिख दूँ संतुलन पर, संतुलन वाई पर, संतुलन वाई पर एस ज्ञात करो। मान लो मुझे एस भी निकालना होता, सब ज्ञात करो संतुलन पे। तो कैसे निकलती हैं चीज़ें? पहले तो आपको इक्विलिब्रियम लेवल पे एक इनकम निकालनी है। तो इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम कैसे निकलती है? मैंने बोला जब उपभोग फलन दे रखा हो तो ये कंडीशन लगा दो, बस ये कंडीशन लगा दो, आपका इक्विलिब्रियम लेवल पे जो है इनकम आ जाएगी। मैंने इसको सॉल्व करा तो इक्विलिब्रियम लेवल पे मेरी जो है इनकम आ गई और फिर उस पहला पार्ट मेरा निकल गया। फिर उसने बोला संतुलन पे सी ज्ञात करो, तो मैंने यही जो इनकम आई है इसको उपभोग फलन में रख दिया, क्योंकि वो इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम आई है ना मेरी, उसी को, उसी को मैंने उपभोग फलन में रख दिया तो उपभोग आ गया। और अगर बचत भी निकालनी हो मेरे को तो बचत कैसे निकलती है, आय में से इसको माइनस कर दो, बाईस सौ रुपये इनकम है, ग्यारह सौ को माइनस कर दो तो हज़ार आ जाएगा आपका बचत। तो सब कुछ आ जाएगा आपका, वाई सी एस सब कुछ, अगर आपको एक बार इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम आ गई तो। सारा का सारा खेल इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम का है। इनकम के आने के बाद उपभोग भी आ जाएगा, बचत भी आ जाएगी, जो उसने बोला सब आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो में क्या डिफरेंस है, इसमें आपको सी दे रखा है और यहाँ पे आई नहीं दे रखा, यहाँ पे वाई दे रखा है, और जो वाई है ये इक्विलिब्रियम लेवल पे ऑलरेडी है, मतलब जो मैंने फाइंड आउट किया था तो मेरा तो काम बच गया। उसने बोला अब सी निकालो, तो इसी इनकम को मैंने उपभोग फलन में रख दिया, सी लिख दिया। अगर वो यहाँ पे बोल दे, अगर वो यहाँ पे बोल दे कि संतुलन वाई पे एस ज्ञात करो, एस ज्ञात करो, तो भाई इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम है, इक्विलिब्रियम लेवल पे कंजम्पशन है, तो एस निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, वाई माइनस सी। तो वाई कितनी है मेरी इक्विलिब्रियम लेवल पे, छः, छः हज़ार, और ये कितना है पचपन सौ, तो छः हज़ार में से मैं पचपन सौ को माइनस कर दूंगा तो कितना आ जाएगा मेरा, मेरा आंसर आ जाएगा पाँच सौ। तो इस तरीके से आप क्वेश्चनों को समझिए कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है। पहले इक्विलिब्रियम लेवल जो है, इक्विलिब्रियम लेवल जो है ये क्या होता है, कैसे इक्विलिब्रियम पर लेवल पे इसको फाइंड आउट करते हैं, ये आपको समझना है। अब देखिए जरा, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको बचत फलन दे रखा है, एक बचत फलन दे रखा है जिसमें लिखा हुआ है माइनस का पच्चीस प्लस जीरो पॉइंट फाइव वाई, ठीक है, ये आपको बचत फलन दे रखा है और आई आपको दे रखा है पाँच हज़ार, ठीक है, और कह रहा है आपको दो चीज़ें निकालनी है इस क्वेश्चन में, संतुलन पर, संतुलन पर y निकालो और संतुलन पे c निकालो, संतुलन पे y और c, ठीक है। तो अब आपको बचत फलन दे रखा है, तो अब आपको जब बचत फलन दे रखा है बेटा, तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला भाई S is equal to I लगा दो, हो जाएगा आपका काम। यहाँ पे पुट कर देंगे वैल्यू को, माइनस का पच्चीस plus zero point five Y is equal to I की वैल्यू कितनी दे रखी है, ये दे रखी है पाँच हज़ार, ठीक है। Zero point five Y is equal to, इसको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका पाँच हज़ार पच्चीस और y is equal to, y is equal to पाँच हज़ार पच्चीस अपॉन में जीरो पॉइंट फाइव, दशमलव हटाएंगे, ऊपर जो है टेन आ जाएगा, ठीक है। तो y is equal to five zero two five zero upon में फाइव, इसको सॉल्व कर देंगे तो आपका जो आंसर है ये आ जाएगा आपका दस हज़ार पचास। इक्विलिब्रियम लेवल पे आपकी इनकम आ गई। अब वो कुछ भी पूछे, चाहे वो सी पूछे चाहे वो एस पूछे, सब आ जाएगा। एक बार ये आ गया तो कैसे, अब मुझे सी निकालना है इक्विलिब्रियम लेवल पे, तो मैं क्या करूँगा, मैं पहले एस निकाल लेता हूँ। मेरे को जो एस दे रखा है माइनस का पच्चीस plus zero point five Y, zero point five Y, तो मैं क्या करता हूँ, जो मेरी इनकम आई है माइनस का पच्चीस प्लस जीरो पॉइंट फाइव, ये जो वाई आया है मैं इसको यहाँ पुट कर देता हूँ, इक्विलिब्रियम लेवल पर है ना, तो मेरी जो बचत निकलेगी वो भी इक्विलिब्रियम लेवल पे निकलेगी, क्योंकि मैं जो वाई पुट कर रहा हूँ, मैं जो वाई पुट कर रहा हूँ वो इक्विलिब्रियम लेवल वाला पुट कर रहा हूँ। तो zero point five multiply मल्टीप्लाई दस हज़ार पचास को मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, तो यहाँ पे जो मेरा आ जाएगा ये आ जाएगा पाँच हज़ार पच्चीस, तो एस निकल के आ जाएगा मेरा पाँच हज़ार, ठीक है। एस निकाल लिया मैंने इक्विलिब्रियम लेवल पे, अब सी भी आ जाएगा। कैसे, y is equal to C plus S होता है, तो सी निकालना है तो y minus S is equal to C, y की वैल्यू कितनी निकली थी दस हज़ार पचास, एस की वैल्यू कितनी निकली है पाँच हज़ार, तो सी आ जाएगा आपका पाँच हज़ार पचास। तो देखिए कितना इजी है। तो एक बारी इक्विलिब्रियम लेवल पे इनकम अगर आ गई तो आपके पास सारी चीज़ें आ जाएगी। अब मैं इसी क्वेश्चन को जैसे मैंने ऊपर वाला करा था, अगर मान लो आपको बेटा ये बोले कि भाई एस जो है वो ये है माइनस का पच्चीस, सेम मैं ये क्वेश्चन ले रहा हूँ, माइनस का पच्चीस प्लस जीरो पॉइंट फाइव वाई, ठीक है, और वो आपको बोले कि वाई आपको दे रखी है, मान लो इस क्वेश्चन में वाई आपको दे रखी है दस हज़ार पचास, ठीक है, ये एस दे रखा है, ये वाई दे रखी है, और ये जो वाई है वो आपको बोल रहा है, वो आपको बोल रहा है कि संतुलन वाई पर सी ज्ञात करो, संतुलन वाई पे सी ज्ञात करो और एस भी ज्ञात करो, ये आपको बोल रहा है क्वेश्चन के अंदर। तो अब देखो अब क्या करना है, अब आपको क्वेश्चन में वाई दे रखा है, ठीक है, और एस दे रखा है, और वो आपको कह रहा है संतुलन वाई पे सी ज्ञात करो और एस ज्ञात करो। तो ये जो इनकम दे रखी है ना आपको, ये वाई जो आपको दे रखी है ये संतुलन पर है, ये इक्विलिब्रियम पर है ऑलरेडी। अब मैं वो नहीं लगाऊंगा S is equal to I, ये नहीं लगाना अब आपको। अब आपको जो इनकम दे रखी है वो ऑलरेडी इक्विलिब्रियम पर है। आपको बस क्या करना है, आपको बस इस क्वेश्चन के अंदर ये जो इनकम का लेवल दे रखा है, ये जो इनकम का लेवल दे रखा है, आपको बस इसको यहाँ पे पुट कर देना है सीधा। तो मेरे पास एस निकल के आ जाएगा माइनस का पच्चीस प्लस, अ, जीरो पॉइंट फाइव को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा पाँच हज़ार पच्चीस और एस आ जाएगा पाँच हज़ार। आपको मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि कब बेटा कंडीशन लगानी है इक्विलिब्रियम की और कब कंडीशन नहीं लगानी। जब वाई दे रखा हो तो कंडीशन नहीं लगती, क्योंकि वो जो इनकम है वो इक्विलिब्रियम लेवल पर ही है। लेकिन जब आई दे रखा होता है तो कंडीशन लगती है। पहले वाई हमें खुद फाइंड आउट करना पड़ता है और तब जाके जो है वाई और सी को जो है हम फाइंड आउट करते हैं। अब एस आ गया मेरे पास, वाई आ गया मेरे पास, तो सी कैसे निकलेगा? सी के लिए मेरे को वाई में से माइनस करना पड़ेगा इसको, तो सी मेरे पास आ जाएगा पाँच हज़ार पचास। तो ये आपको मैं समझाना चाह रहा हूँ कब कंडीशन लगानी है, कब डायरेक्ट ही पुट कर देना है। जब वाई दे रखा होता है तो डायरेक्ट पुट कर देंगे, जब वाई नहीं दे रखा होगा आई होगा तो कंडीशन लगा के पहले वाई निकालते हैं फिर पुट करते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चनों के अंदर जो है डिफरेंस है जो आपको समझना है। और देखिए और किस तरीके के जो है, अ, numerical क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन दे रखा है, Question number, question number five ये कहता है कि संतुलन, संतुलन एस तथा संतुलन आई ज्ञात करो। संतुलन एस तथा संतुलन आई ज्ञात करो। और आपको जो डेटा गिवन है, वाई आपको गिवन है चौवालीस सौ, एमपीसी गिवन है zero point seven five and C bar आपको जो गिवन है, सी बार आपको जो गिवन है, ये आपको गिवन है, ये आपको जो गिवन है, ये आपको गिवन है हंड्रेड। ठीक है। अच्छा, आप जरा ध्यान से समझेंगे। उसने बोला कि भाई संतुलन पे, संतुलन पे जो है क्या क्या निकालना है, संतुलन पे एस और संतुलन पे आई जो है फाइंड आउट करना है, और ये आपको डेटा गिवन है। अब इस डेटा के अंदर, इस डेटा के अंदर ना तो आपको उपभोग फलन गिवन है और ना ही आपको जो है, ना ही आपको जो है बचत फलन गिवन है। तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में हम जो है क्या करेंगे, अब जो है, अब जो है हम कि कैसे जो है इसको सॉल्व करेंगे। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है बस, ठीक है। देखो जब भी वाई गिवन हो, जब भी वाई गिवन हो ना, तो बस आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि ये जो वाई है ना, ये जो वाई आपको गिवन है ये इक्विलिब्रियम लेवल पर ही है। ये जो वाई है ये इक्विलिब्रियम लेवल पर ही है, ठीक है। तो अभी तक मैंने ऊपर जो क्वेश्चनों को सॉल्व करा था, मैं चाहे तो यहाँ लिख देता हूँ, ये जो है इक्विलिब्रियम लेवल पर ही है। इक्विलिब्रियम लेवल पे जो इनकम है वही है, ये क्वेश्चन में नहीं लिखेगा, आपको ये ध्यान रखना है। अब जो है अभी तक मैंने जो ऊपर क्वेश्चन को सॉल्व किया था, मैं क्या करता था, मेरे को उपभोग फलन गिवन था, मेरे को बचत फलन गिवन था, वहीं पे पुट कर देता था, आ जाता। लेकिन अब ना तो यहाँ पे उपभोग फलन गिवन है ना यहाँ बचत फलन गिवन है। अब मैं क्या करूँ, तो मैं, मेरे पास दो ऑप्शन है। मेरे पास जो डेटा गिवन है उसके अकॉर्डिंगली मैं उपभोग फलन निकाल सकता हूँ। कैसे, C is equal to C bar plus B कितना दे रखा है, ये बी होता है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और वाई कितना दे रखा है, वाई आपको जो दे रखा है ये दे रखा है चौवालीस सौ। तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास सी निकल के आ जाएगा। निकल देते हैं इसको सॉल्व। सौ इज इक्वल टू डेसिमल हटाएंगे, ये हंड्रेड आ जाएगा, टू जीरो से टू जीरो, सेवेंटी फाइव को मल्टीप्लाई कर देना है फोर्टी फोर से, तो ये आ जाएगा आपका तैंतीस सौ। तो सी इज इक्वल टू ये आ जाएगा चौंतीस सौ। ये जो सी आ गया आपके पास, ये जो सी आ गया आपके पास, ये क्या आ गया आपके पास, ये आ गया आपका, ये आ गया आपका उपभोग। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं जो है अब मैं जो है एस निकाल लेता हूँ, क्योंकि मेरे को पता है y is equal to C plus S होता है। ये इक्विलिब्रियम पे इनकम थी तो ये इक्विलिब्रियम पे उपभोग होगा। अब यहाँ पे मैं पुट कर देता हूँ वैल्यू चौवालीस सौ माइनस चौंतीस सौ इज इक्वल टू एस, तो एक हज़ार इज इक्वल टू एस, ये आ गया आपका एस। और इक्विलिब्रियम पे, इक्विलिब्रियम पे संतुलन पे एस और आई बराबर होते हैं, तो जो एस की वैल्यू आई है वही जो है आई की वैल्यू आएगी। तो आई भी कितना हो जाएगा, आई भी जो है आपका हो जाएगा वन थाउजेंड। तो आपको मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, मैंने आपको एक उपभोग फलन जब गिवन था तो कैसे करेंगे, जब बचत फलन गिवन था तो कैसे करेंगे, ठीक है, जब एक वाई गिवन है तो कैसे करेंगे, जब आई गिवन है तो कैसे करेंगे, और जब ना ही उपभोग फलन गिवन है और ना ही बचत फलन गिवन है तो किस तरीके से, तो किस तरीके से numerical questions को सॉल्व किया जाता है, वो मैंने जो है यहाँ पे आपको बताया है, ठीक है जी। तो आप इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। उपभोग फलन जब गिवन हो, बचत फलन जब गिवन हो, जब दोनों ही ना गिवन हो, ठीक है, जब y गिवन हो, जब i गिवन हो, जैसे मैंने किया है बिल्कुल सेम ये कॉन्सेप्ट लगाइए। अगर आपसे क्वेश्चन नहीं होता कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइए। अगली क्लास के अंदर अभी ऐसा नहीं है और भी क्वेश्चन करेंगे हम इसके, मैं ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करा रहा, और भी क्वेश्चन करेंगे अभी तो के वगैरह किस तरीके से निकलता है, mpc, mps, Y, स्वायत्त उपभोग, ये सब किस तरीके से निकलते हैं, के के भी numerical questions को हम सॉल्व करेंगे। तो फिलहाल अभी आप ये कीजिए, के के मत कीजिएगा, के के पहले जब मैं आपको सिखा दूँ तब आप उसको जो है ट्राई कीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.